नमस्कार दोस्तों, मैं एस के गुप्ता आप सबका Azad IAS academy YouTube channel में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंतर्गत हम यूनियन बजट सीरीज फर्स्ट यानी बजट में उपयोग की जाने वाली शब्दावली पढ़ेंगे, ठीक है दोस्तों। अगर इस वीडियो की बात करूँ तो काफ़ी इंपॉर्टेंस होने वाला है। वित्त मंत्रालय द्वारा जो है जारी की गई एक शब्दावली है जो मैं आप तक जो है ज्यों का त्यों पहुँचाने का प्रयास करूँगा, ठीक है। इसमें ज़्यादा छेड़छाड़ मैं नहीं करूँगा, ठीक है। अगर इसकी बात करता हूँ तो वित्त मंत्री अरुण जेटली ने इस साल एक फरवरी को देश का आम बजट प्रस्तुत करने की बात कही है। वस्तु एवं सेवा कर यानी कि जीएसटी लागू होने के बाद यह देश का पहला बजट होगा। जीएसटी यानी गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स जो है एक जुलाई 2017 को जो है लागू हुआ था हमारे देश में। अगर मैं समाचार पत्रों की बात करूं तो समाचार पत्रों के अनुसार जो है उनतीस जनवरी से नौ फरवरी तक बजट सत्र का पहला चरण चलेगा और इसके बाद जो है दूसरा चरण पाँच मार्च से छः अप्रैल तक होगा, ठीक है दोस्तों। और संसद का बजट सत्र राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के अभिभाषण से शुरू होगा, जबकि संसद के दोनों सदनों का यह संयुक्त सत्र तीस जनवरी को होगा, ठीक है। और इकतीस जनवरी को आर्थिक सर्वेक्षण के लोकसभा के पटल पर रखे जाने की उम्मीद है और उसके अगले दिन आम बजट पेश किए जाने की संभावना है, ठीक है दोस्तों। बजट को फरवरी के अंत में प्रस्तुत किए जाने की ब्रिटिशकालीन परंपरा को खत्म करते हुए पिछले साल जेटली ने पहली बार आम बजट को एक फरवरी को पेश किया था। यानी कि इसका तर्क यह है कि यह आ, कि एक अप्रैल से नए वित्त वर्ष की शुरुआत से पहले सभी बजट प्रस्तावों को मंजूरी मिल सके, ठीक है, ताकि समय पर धन की उपलब्धता सुनिश्चित की जा सके। इस बदलाव के साथ ही रेल बजट को अलग से पेश करने की परंपरा को भी समाप्त कर इसे आम बजट में ही मिला दिया गया था, ठीक है दोस्तों। अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ तो जो है केंद्रीय बजट को एक फरवरी 2018 में प्रस्तुत किया जाएगा और वर्ष 2019 के अगले लोकसभा चुनाव से पहले भाजपा नीति राजग सरकार द्वारा यह आखिरी पूर्ण बजट पेश किए जाने के मद्देनजर नजर ऐसी संभावना कि इसमें दृढ़ राजनीतिक झलक दिखेगी, ठीक है। संसद में बजट सत्र से पहले वित्त मंत्रालय ने बजट से जुड़ी एक शब्दावली जारी की है जिससे बजट की बारीकियां समझने में मदद मिलेगी। आइए इसे जो शब्दावली है उसको जो है समझ समझने का प्रयास करते हैं। देखिए जो महत्वपूर्ण टर्म्स है मैं आप तक जो है धीरे धीरे पहुंचाने का प्रयास करूंगा, ठीक है। सबसे पहले शब्दावली में है आम बजट। अगर हम बात करते हैं आम बजट की तो बजट सरकार के लेखा जोखा की सबसे विस्तृत रिपोर्ट होती है। यह भारतीय संविधान के अनुच्छेद 112 में भारत के केंद्रीय बजट को वार्षिक वित्तीय विवरण के रूप में निर्दिष्ट किया गया है। इसमें एक वित्तीय वर्ष में सभी स्रोतों से सरकार को होने वाली आमदनी और हर मद पर सरकार द्वारा किए जाने वाले खर्च का ब्यौरा होता है, ठीक है दोस्तों। देखिए पहले शब्दावली थी, इसके बाद जो दूसरी शब्दावली में आता है आपका GST, goods and services taxes, ठीक है। अगर मैं इसकी बात करता हूँ, जीएसटी एक मूल्य वर्धित कर है जो कि विनिर्माताओं से लेकर उपभोक्ता तक वस्तुओं और सेवाओं की आपूर्ति पर एक एकल कर है, ठीक है, यानी कि सिंगल एडेड टैक्स है। प्रत्येक चरण पर भुगतान किए गए इनपुट करों का लाभ मूल्य संवर्धन के बाद के चरण में उपलब्ध होगा, जो प्रत्येक चरण में मूल्य संवर्धन पर जीएसटी को आवश्यक रूप से एक कर बना देता है। अंतिम उपभोक्ताओं को इस प्रकार आपूर्ति श्रृंखला में अंतिम डीलर द्वारा लगाया गया जीएसटी ही वहन करना होगा। इससे पिछले चरणों के सभी मुनाफे समाप्त हो जाएंगे।
ठीक है, चुंगी सेंट्रल एंड सेल्स टैक्स यानी सी एस टी, राज्य स्तर के सेल्स टैक्स या वैट, एंट्री टैक्स या लॉटरी टैक्स, स्टैम्प ड्यूटी या telecom licence fee, turn over tax, बिजली के इस्तेमाल या बिक्री पर लगने वाले टैक्स, सामान के ट्रांसपोर्टेशन ट्रांसपोर्टेशन पर लगने वाले टैक्स इत्यादि अनेकों करों करों के स्थान पर अब यह एक ही कर लागू किया जा रहा है, यानी कि जीएसटी लगेगा, सिंगल एडेड टैक्स। ठीक है दोस्तों, देखिए नेक्स्ट जो आपका टैक्स इसकी बात करते हैं तो सीमा शुल्क जो है, सीमा शुल्क एक प्रकार का अप्रत्यक्ष कर है जो भारत में आयातित तथा भारत से निर्यातित माल पर लगाया जाता है, यानी कि जो भारत पे आने वाली वस्तु हो या फिर जो भारत से जाने वाली हो, यानी कि जो बेची जा रही है या फिर खरीदी जा रही है उस पर जो है लगता है सीमा शुल्क। ठीक है दोस्तों, ये एक शब्दावली थी। इसके बाद जो एक शब्दावली आपकी राजकोषीय घाटा, सरकार की कुल राजस्व प्राप्तियों व गैर पूंजीगत प्राप्तियों यानी कि उधार व देयताओं को छोड़कर, ठीक है, तथा सरकार के कुल व्यय के बीच के अंतर को राजकोषीय घाटा कहते हैं। ठीक है, आइए देखिए नेक्स्ट टर्म की बात करते हैं हम यहाँ पे राजस्व घाटा। राजस्व प्राप्तियों से राजस्व व्यय की अधिकता के कारण जो घाटा होता है उसे राजस्व घाटा कहते हैं। राजस्व प्राप्तियों से राजस्व व्यय की अधिकता के कारण जो घाटा होता है उसे राजस्व घाटा कहा जाता है। ठीक है, देखिए नेक्स्ट टर्म की बात करता हूँ प्राथमिक घाटा। देश के वित्तीय घाटे और ब्याज की अदायगी के अंतर को प्राथमिक घाटा कहते हैं। प्राथमिक घाटे के आंकड़े से इस बात का पता चलता है कि किसी भी सरकार के लिए ब्याज अदायगी कितनी बड़ी या छोटी समस्या है। ठीक है, राजकोषीय नीति सरकार के राजस्व संग्रह यानी कि करारोपण तथा व्यय के समुचित नियमन द्वारा अर्थव्यवस्था को वांछित दिशा देना राजकोषीय नीति कहलाता है। ठीक है, देखिए नेक्स्ट टर्म की बात करते हैं मौद्रिक नीति। जिस नीति के अनुसार किसी देश का मुद्रा प्राधिकरण मुद्रा की आपूर्ति का नियमन करता है उसे मौद्रिक नीति कहते हैं, यानी कि मॉनेटरी पॉलिसी कहा जाता है। इसका उद्देश्य राज्य का आर्थिक विकास एवं आर्थिक स्थायित्व सुनिश्चित करना होता है। ठीक है, देखिए नेक्स्ट टर्म की बात करते हैं मुद्रास्फीति। मुद्रास्फीति गणितीय आकलन पर आधारित एक अर्थशास्त्रीय अवधारणा है जिससे बाजार में मुद्रा का प्रसार व वस्तुओं की कीमतों में वृद्धि या कमी की गणना की जाती है। ठीक है, नेक्स्ट टर्म की बात करते हैं पूंजीगत बजट। पूंजीगत बजट में पूंजी प्राप्तियां और भुगतान शामिल हैं। ठीक, नेक्स्ट टर्म है आपका राजस्व बजट। राजस्व बजट में सरकार के राजस्व प्राप्तियां और इससे व्यय शामिल होते हैं। राजस्व प्राप्ति को कर और गैर कर राजस्व में विभाजित किया गया है। ठीक, नेक्स्ट टर्म है आपका वित्त विधेयक। नए कर लगाने, कर प्रस्ताव में परिवर्तन या मौजूद कर ढांचे को जारी रखने के लिए संसद में प्रस्तुत विधेयक को वित्त विधेयक कहते हैं। यानी कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 110 में वित्त विधेयक को परिभाषित किया गया है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट टर्म है आपका लेखानुदान। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 116 के अनुसार लोकसभा वोट ऑन अकाउंट नामक तत्कालिक उपाय प्रयोग में लाती है। इसके द्वारा वह सरकार को वित्त वर्ष में भी तब तक व्यय करने की छूट देती है जब तक बजट पारित नहीं हो जाता है। यह सामान्यतः बजट का अंग होता है। ठीक है दोस्तों, देखिए नेक्स्ट टर्म है आपका अतिरिक्त अनुदान, यानी कि वित्तीय वर्ष बीतने के पहले यदि बजट की अपर्याप्तता दिखाते हुए अतिरिक्त खर्च की मांग संसद में पेश की जाती है तो यह अनुपूरक अनुदान ही मांग कहलाती है। इसके विपरीत यदि उस वित्तीय वर्ष के बीतने के बाद अतिरिक्त खर्च सामने आता है तो उसके लिए अतिरिक्त अनुदान मांगा जाता है। इस प्रकार अनुपूरक अनुदानों की मांगें वित्तीय वर्ष की समाप्ति से पूर्व सदन में पेश की जाती हैं, जबकि अतिरिक्त अनुदानों की मांगें वास्तव में राशियाँ खर्च चुकने के बाद और उस वित्तीय वर्ष के बीच जाने के बाद पेश की जाती हैं जिससे वे संबंधित हों। ठीक है, नेक्स्ट टर्म है आपका बजट अनुमान। आने वाले वित्तीय वर्ष के लिए किसी भी मंत्रालय या योजना के लिए बजट में आवंटित धनराशि, ठीक है, यानी कि बजट का अनुमान लगाया जाता है। ठीक है, इसके बाद जो नेक्स्ट टर्म है संशोधित अनुमान। संशोधित अनुमान यानी कि शेष व्यय, नई सेवाएं और सेवाओं के नए साधन को व्यय में रखते हुए संभव व्यय की मध्यावधि समीक्षा है। ठीक है, देखिए नेक्स्ट टर्म है आपका परिणाम बजट। सरकार द्वारा बजट में किए गए वित्तीय प्रावधानों से ले बेहतर परिणाम हासिल करने और जरूरत पड़ने पर वित्तीय वर्ष के बीच में ही योजनाओं में बदलाव के उद्देश्य से परिणाम बजट पेश किया जाता है। नेक्स्ट टर्म है आपका गिलोटिन। लोकसभा में बजट पर चर्चा दो चरणों में होती है। पहले चरण में चार से पाँच दिन पर पूरे बजट पर चर्चा की जाती है। इसके बाद लोकसभा कुछ दिनों के लिए स्थगित कर दी जाती है। अब संसद की स्थायी समितियां अलग-अलग विभागों के अनुदान की मांगों पर विचार करती हैं और समितियों को एक निश्चित समय में अपनी राय लोकसभा को दे देनी होती है और इनकी राय मानना अनिवार्य नहीं होता है। संसद की स्थायी समितियों द्वारा किए द्वारा जो है दिए विचारों पर सदन में मतदान होता है। मतदान के लिए कुछ दिनों का समय दिया जाता है। दिए गए समय के आखिरी दिन लोकसभा अध्यक्ष सभी बकाया मांगों को सभा में मतदान के लिए प्रस्तुत करता है। इसे गिलोटिन के नाम से जाना जाता है। ठीक है, देखिए एक टर्म है यहाँ पे कटौती प्रस्ताव। अनुदान मांगों पर चर्चा के समय सदस्यों द्वारा मूल प्रस्ताव के सहायक प्रस्ताव के रूप में कटौती प्रस्ताव पेश किया जाता है। कटौती प्रस्ताव तीन प्रकार के होते हैं: नीति आधारित कटौती प्रस्ताव, मितव्ययिता कटौती प्रस्ताव, सांकेतिक कटौती प्रस्ताव। ठीक है, इसके बाद जो है नेक्स्ट टर्म प्रत्यनुदान और अपवाद अनुदान, किसी राष्ट्रीय आपात के कारण सरकार को धन की अप्रत्याशित मांग को पूरा करने के लिए निधियों की आवश्यकता हो सकती है जिसके पूर्व अनुदान देना संभव ना हो। ऐसी स्थिति में सदन बिना ब्यौरे दिए प्रत्यानुदान के माध्यम से एकमुश्त धनराशि दे सकता है। इसके बाद जो है नेक्स्ट टर्म है आपका भारत की संचित निधि। सरकार को प्राप्त सभी राजस्व बाजार से लिए गए ऋण और स्वीकृत ऋणों पर प्राप्त ब्याज संचित निधि में जमा होते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ छियासठ के तहत स्थापित है। यह ऐसी निधि है जिसमें समस्त एकत्र कर, राजस्व जम, जमा लिए गए ऋण जमा किए जाते हैं। यह भारत की सर्वाधिक बड़ी निधि है जो कि संसद के अधीन रखी गई है। कोई भी धन इसमें बिना संसद के पूर्व स्वीकृति के निकाला, जमा या बाहरित नहीं किया जा सकता है। अनुच्छेद दो सौ छियासठ प्रत्येक राज्य की समेतिक समेकित निधि का वर्णन भी करता है। ठीक है दोस्तों, देखिए नेक्स्ट पॉइंट जो है भारत की आकस्मिकता निधि। भारत की आकस्मिकता निधि अनुच्छेद दो सौ सड़सठ के अंतर्गत संसद द्वारा स्थापित निधि जिसमें संसद से पारित कानूनों द्वारा समय समय पर धन जमा किया जाता है। यह निधि राष्ट्रपति के नियंत्रण में होती है तथा उस निधि से धन निकालने के लिए संसद की अनुमति अनिवार्य है। लोक लेखा यानी पब्लिक अकाउंट, भारत के संविधान के अनुच्छेद दो सौ छियासठ एक के प्रावधान के तहत पब्लिक अकाउंट उन सभी फंड प्रवाह के संबंध में उपयोग किया जाता है जहां सरकार बैंकर के रूप में कार्य कर रही है। ठीक है दोस्तों, ठीक है नेक्स्ट टर्म है कारपोरेट कर। ये वो कर है जो निगम या कंपनियां चुकाती हैं। ठीक है, इसके बाद है न्यूनतम वैकल्पिक कर। ये वो कर है जो किसी कंपनी को देना ही हो, ही होता है, चाहे यह कर जीरो ही क्यों ना हो। ठीक है, देखिए नेक्स्ट टर्म है आपका विनिवेशक। सार्वजनिक क्षेत्रों की कंपनियों अथवा उपक्रमों में सरकारी हिस्सेदारी को बेचने की प्रक्रिया विनिवेशक कहलाती है। दरअसल इस प्रक्रिया के तहत सरकार घाटे में चल रहे सार्वजनिक क्षेत्र की उन कंपनियों या उपक्रमों की कुछ हिस्सेदारी को शेयर या बॉन्ड के रूप में बेचती है। इस प्रक्रिया के तहत मिलने वाले धन का उपयोग सरकार या तो उस कंपनी को बेहतर बनाने में करती है या किसी अन्य दूसरी योजनाओं में से इसको लगाती है। ठीक है दोस्तों, जैसा मैंने कहा था कि मैं ज्यों कहते हूँ आप तक पहुँचाऊँगा, मैंने इसमें ज़्यादा कुछ छेड़छाड़ नहीं की, ना कि मैंने आप अपने शब्द यहाँ पे डाले हैं। ठीक है, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो सबसे पहले जो है आप वीडियो को लाइक करिए और कमेंट करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है दोस्तों, thank you for listening me.